नमस्कार दोस्तों, तो अभी तक हमने टोटल 118 क्वेश्चन पेपर डिस्कस कर लिए हैं। आज हम क्वेश्चन पेपर नंबर 119 डिस्कस करने वाले हैं। आप सभी को Telegram channel पर इसका पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया जाएगा। Telegram channel की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, आप चाहे तो Telegram channel को ज्वाइन भी कर सकते हैं। GK with RJ के नाम से चैनल क्रिएट किया गया है। तो चलिए देखते हैं पहला सवाल। बोला है कि वो was the first Gupta ruler to introduce coins, है ना। तो पहला गुप्त शासक जिसके द्वारा सिक्के जारी किए गए थे, तो ये थे चंद्रगुप्त प्रथम, है ना। तो चंद्रगुप्त फर्स्ट जो है इनके द्वारा सिक्के जारी किए गए थे और इन्होंने जो है सिल्वर के कॉइन्स जो है इंट्रोड्यूस करवाए थे। अगला सवाल है कि महाभाष्य के लेखक पतंजलि समकालीन थे, तो महाभाष्य के लेखक जो पतंजलि है वो किसके समकालीन थे? तो आंसर हो जाएगा पुष्पमित्र शुंग या पुष्यमित्र शुंग, है ना। यहाँ पे हिंदी में थोड़ा गलत लिखा है, ये पुष्यमित्र शुंग होना चाहिए, है ना, इंग्लिश में सही लिखा हुआ है, आपको दिख ही रहा होगा, ठीक है। तो पतंजलि जो है इन्होंने महाभाष्य लिखा है और ये किसके समय के थे? तो पुष्यमित्र शुंग, है ना, इन्होंने शुंग डायनेस्टी जो है उसकी स्थापना की थी। अगला सवाल है कि मद्रास में रैयतवाड़ी बंदोबस्त से कौन संबंधित रहा है? तो देखो जो रैयतवाड़ी सेटलमेंट है उससे कौन संबंधित था, तो आंसर हो जाएगा मुनरो, है ना। तो थॉमस मुनरो जो है इससे संबंधित हो जाएंगे। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा थर्ड का डी। अगला है कि when was the Hindustan Socialist Republican Association established. तो देखो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन जो है इसकी स्थापना जो है किसके द्वारा की गई थी? चंद्रशेखर आज़ाद के द्वारा, है ना। और ये जो है अ, कब इस्टेब्लिश किया गया है? तो 1928 में। पहले इसे जो है हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन कहा जाता था, इसका नाम परिवर्तित कर दिया गया था और हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन कर दिया गया था आज़ाद के द्वारा, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, इसमें क्या बोला है फ्रेंड्स फिफ्थ में कि निम्नलिखित में से जिस एक शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की थी वह था। तो देखो वह कौन था, तो आंसर हो जाएगा फिफ्थ का हमारा सी, है ना, शाह आलम द्वितीय। तो जो शाह आलम टू है इसके द्वारा जो है दीवानी प्रदान की गई थी। अगला है कि high nutritional level in the ecosystem is obtain to. तो देखो हाई न्यूट्रिशनल लेवल या उच्च पोषण स्तर जो है प्राप्त होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा सिक्स्थ का, तो ये हो जाएगा फ्रेंड्स डी, है ना, सर्वाहारी को। फिर दिया है coniferous forest are found in, तो जो कोणधारी वन जो है ये कहाँ नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, not found बोला है, कहाँ नहीं पाए जाते, तो आंसर क्या हो जाएगा सेवेंथ का हमारा बी, है ना, अमेजोनिया में, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको रेन फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे, ना कि कोनीफेरस फॉरेस्ट। अगला है एंटीसोल जो है ये क्या है, तो एंटीसोल जो है वो हो जाएगा आपका जलोढ़ मिट्टी, मतलब एलुवियल सॉइल, ठीक है। तो एंटीसोल क्या होता है, तो एंटीसोल होता है एलुवियल सॉइल। अगला है कि the strait which separate the Malaysia and Sumatra, तो मलेशिया और सुमात्रा को कौन सा स्ट्रेट जो है या जलडमरू मध्य जो है सेपरेट करता है, तो आंसर क्या हो जाएगा नाइन्थ का, ये हो जाएगा फ्रेंड्स मलक्का स्ट्रेट। क्या हो जाएगा, मलक्का स्ट्रेट। तो स्ट्रेट ऑफ मलक्का हमारा आंसर हो जाएगा।
अगला क्या दिया है कि Bermuda Triangle is located in, तो बरमूडा ट्रायंगल जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो आंसर हो जाएगा नॉर्थ वेस्टर्न अटलांटिक ओशियन में, पश्चिमी उत्तरी अटलांटिक महासागर में। फिर क्या दिया है कि डाउन सिंड्रोम एक अनुवांशिक बीमारी है जो होता है, तो ये किसकी वजह से होता है? तो आंसर हो जाएगा कि changes in the number of chromosomes, तो गुणसूत्रों की संख्या में अगर परिवर्तन हो जाए तो इसके कारण ये डाउन सिंड्रोम हो जाता है। फिर हीलियम के नाभिक में होता है, तो हीलियम के नाभिक में क्या होता है? तो आंसर हो जाएगा दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन, तो दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन हीलियम के नाभिक में, नाभिक में देखने को मिल जाएंगे। फिर मौद्रिक नीति का निर्माण कौन करता है या मॉनेटरी पॉलिसी जो है इंडिया में कौन बनाता है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बनाता है। आंसर क्या हो जाएगा हमारा थर्टींथ का जो है बी, ठीक है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो इसके प्रेजेंट में गवर्नर कौन है? तो शक्तिकांत दास, है ना। इसकी स्थापना एक अप्रैल 1935 को की गई थी Reserve Bank of India Act 1934 के प्रोविजंस के अकॉर्डिंग, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, क्या बोला है कि गरीबी उन्मूलन या गरीबी हटाओ का नारा कौन सी पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? तो याद रखिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है और ये दिया गया था पांचवी पंचवर्षीय योजना में, ठीक है। फिर क्या दिया है, गट, है ना, General Agreement on Trade and Tariff जो है इसका आ, जो है वो होता है फुल फॉर्म, है ना। तो General Agreement on Tariffs and Trade जो है ये हमारा आंसर हो जाएगा डी, है ना। फिफ्टींथ का आंसर क्या हो जाएगा, डी। फिर भोपाल की जामा मस्जिद जो है इसका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो ये कुदसिया बेगम जो है, जो कि फर्स्ट बेगम हुआ करती थी, इनके द्वारा जामा मस्जिद का निर्माण करवाया गया था। मध्य प्रदेश पर्यटन विकास निगम का गठन जो है वो कब किया गया है? तो पर्यटन विकास निगम जो है ये कब इस्टेब्लिश किया गया है? तो 1978 में इसको इस्टेब्लिश किया गया है। अगला है कि डॉग वाला नामक स्थान का संबंध जो है वो किस युग से है? तो देखो डॉग वाला जो स्थान है वो कौन से युग से संबंधित है? तो आंसर हो जाएगा सी, है ना, ये हो जाएगा कॉपर स्टोन एज। फिर दिया है फुटवेयर डिज़ाइन और विकास संस्थान जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो फुटवेयर डिज़ाइन एवं विकास संस्थान ये देखने को मिलेगा आपको गुना में। कहाँ पे? गुना में। अगला है कि आदिनाथ की विशाल मूर्ति जो है वो कौन से शहर में स्थापित की गई है? तो आंसर हो जाएगा बावन गजा में, ठीक है। तो बावन गजा में ये आपको विशाल मूर्ति देखने को मिल जाएगी आदिनाथ की। फिर क्या दिया है कि for how many days a video message remains in personal inbox, तो ये कितने दिन के लिए रहता है? तो 21 का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स 30 डेज, ठीक है, तो 30 दिन के लिए रहता है। फिर दिया है मैक एड्रेस, मतलब मीडिया एक्सेस कंट्रोल का साइज़ जो है वो कितना होता है? तो मीडिया एक्सेस का जो साइज़ है वो होता है फ्रेंड्स 48 बिट्स का। कितना होता है? 48 बिट्स। अगला क्या दिया है, जी यू आई, इसको बोलते हैं ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस। क्या बोलते हैं? ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस। तो आंसर हो जाएगा क्या, ये है ना आपका डी, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस। तो 23 का आंसर हो जाएगा हमारा डी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्या बोला है कि जेटा जो है वो क्या है? तो जेटा जो है ये क्या है? तो आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर का डी, ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जेटा। कंप्यूटर में अनुदेशों का वास्तविक क्रियान्वयन होता है, तो ये कहाँ पर होता है वास्तविक क्रियान्वयन? तो ट्वेंटी फाइव जो है इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, है ना। फिर दिया है एम आई पी एस इकाई निम्न में से किसे मापने हेतु प्रयोग करते हैं? तो ये किसे मापने हेतु प्रयोग करते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ट्वेंटी सिक्स का क्या हो जाएगा ए, है ना, प्रोसेसर की गति नापने के लिए। देखो एम आई पी एस का मतलब होता है millions of instructions per second, है ना। अगला सवाल है, क्या बोला है कि उच्च अक्षांश अनु अनुसंधान प्रयोगशाला जो है किस राज्य में स्थित है? तो हाई लैटिट्यूड रिसर्च लेबोरेटरी जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स ये आपको कहाँ पर देखने को मिल जाएगी? तो ये है गुलमर्ग, जम्मू कश्मीर में। फिर क्या दिया है, which is the first country to impose tax on the emission of green house gases. तो देखो ग्रीन हाउस गैसेस पे जो है कर लगाने वाला पहला देश जो है वो कौन सा बन गया है? तो आंसर हो जाएगा न्यूजीलैंड। तो न्यूजीलैंड जो है वो ग्रीन हाउस गैसेस अगर आप आ, क्या है एमिट करोगे, मतलब निकालोगे एटमॉस्फेयर में, तो भैया उसके लिए आपको टैक्स देना पड़ेगा। तो इससे क्या है थोड़ा सा ग्रीन हाउस गैसों में भी कमी आएगी, है ना, जो ग्लोबल टेम्परेचर है उसको थोड़ा कम किया जा सकता है। अगला सवाल देखते हैं, आ, क्या बोला है कि अगले सवाल में फ्रेंड्स पूछा है कि इनमें से किस स्थान से महात्मा गांधी का संबंध है? तो कौन से स्थान से महात्मा गांधी का संबंध देखने को मिल जाता है? तो ट्वेंटी नाइन्थ का आंसर हो जाएगा ए। एक्चुअली में क्या है फ्रेंड्स, अभी जो वीडियो मैंने थोड़ी देर के लिए पॉज किया था ना, उसके पीछे का कारण ये था कि जो मेरा माइक था, मैंने माइक को जो है अपने से थोड़ी दूरी पे रख दिया था, है ना। हो सकता है आपको थोड़ा वॉइस जो है वो क्लियर ना आया हो उस समय, उसके लिए एक्सट्रीमली सॉरी। तो फ्रेंड्स देखते हैं अगला सवाल, पेसो जो है वो किस देश की मुद्रा है? तो peso is the currency of which state. तो पेसो जो है ये कहाँ की करेंसी है? तो आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स क्यूबा की। ठीक है, कहाँ की करेंसी है? क्यूबा की। क्यूबा जो है इसको यहाँ पे जो है शुगर का प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा होता है, तो इसको क्या बोलते हैं, sugar bowl of the world भी बोला जाता है। फिर है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के बारे में सवाल पूछा है, तो क्या बोला है कि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के तहत निम्न में से किन समाचार पत्रों के विरुद्ध जो है वो मामले दर्ज किए गए थे? तो थर्टी वन का सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, सोम प्रकाश, ढाका प्रकाश और भारत सिहोर, सॉरी भारत मिहिर, है ना। अगला क्या दिया है, पत्रकारिता के लिए सजा पाने वाले पहले भारतीय जो है वो कौन थे? तो पहले भारतीय जो है वो कौन थे? तो आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ए, बाल गंगाधर तिलक। लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा जय जवान जय किसान का नारा जो है ये कब दिया गया था? तो आंसर हो जाएगा ए, 1965 में। फिर क्या दिया है कि कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में कांग्रेस ने संविधान में परिवर्तन किया, इस अधिवेशन की अध्यक्षता जो है वो किसने की थी? तो ये की है सी वी राघवाचारी ने। ठीक है, सी वी राघवाचारी। तो कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में कांग्रेस ने संविधान में परिवर्तन किया, इस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी सी वी राघवाचारी ने।
अगला है कि बंसी कौल जो है कालिदास सम्मान, मतलब इनको जो है कालिदास सम्मान दिया गया है, का संबंध जो है वो किससे है? देखो बंसी कौल जो है ना, इनकी अभी हाल ही में आ, मतलब ये हाल ही में चर्चा में रहे थे, है ना। तो चर्चा का विषय ये था कि इनकी अभी हाल ही में डेथ हुई है आई थिंक, है ना। तो इसी वजह से ये चर्चा में है। तो ये इनका संबंध जो है किस पर्टिकुलर एरिया से है, तो ये है रंगकर्मी से, ठीक है, थिएटर आर्ट से। अगला है कि the word was not added by the preamble, है ना, in the preamble by forty second constitutional amendment act 1976। तो जो बयालीसवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम था 1976 वाला, इससे कौन सा शब्द ऐड नहीं किया गया था? देखो सेक्युलर किया गया था, सोशलिस्ट किया गया था, इंटीग्रिटी किया गया था, नॉन अलाइन जो है नहीं किया गया था। तो आंसर हो जाएगा सी। फिर दिया है इंडिया क्या है, तो इंडिया जो है फ्रेंड्स ये क्या है, तो आंसर हो जाएगा इसका यूनियन ऑफ स्टेट्स, ठीक है, यूनियन ऑफ स्टेट्स। फिर दिया है कि राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में दो आ, जो दो है एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के सदस्यों को मनोनीत किया जाएगा, है ना। ये कौन से पर्टिकुलर आर्टिकल के अंतर्गत आता था, तो आंसर हो जाएगा 38 का बी, है ना, 331। देखो अब ये प्रोविज़न जो है ख़त्म हो चुका है, ठीक है। फिर भारत, अच्छा बताइएगा कि जो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के मेंबर्स है इनको जो है अब शामिल नहीं किया जाएगा, तो कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लेकर के आया गया था जिससे जो है ये प्रोविजंस हटा दिए गए हैं, एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के मेंबर्स को पार्लियामेंट में जो है जगह देना या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में अपॉइंट करना। फिर दिया है who was the who was given residual power in the union establishment by the government of India act 1935। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर 39 का, तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा गवर्नर जनरल, ठीक है। तो गवर्नर जनरल के पास जो है रेसिडुअल पावर हुआ करती थी। अगला सवाल है कि वह गोपनीय कोड जो कुछ प्रोग्रामों में प्रविष्ट प्रतिबंधित करता है क्या कहलाता है, तो इसको क्या बोला जाता है, तो 40 का आंसर हो जाएगा आपका ए, है ना, पासवर्ड। फिर दिया है प्रथम कॉमनवेल्थ गेम्स जो है ये कहाँ पे हुए थे, तो हैमिल्टन कनाडा में हुए थे। कब हुए थे, 1930 में हुए थे, तो आंसर हो जाएगा ए। दो हज़ार चौ, दो हज़ार चौबीस जो है उसका ओलंपिक कहाँ पे होगा, तो ये पेरिस फ्रांस में होगा। कहाँ पे होगा, पेरिस फ्रांस में। 2028 कहाँ होगा, लॉस एंजलिस में। 32 कहाँ होगा, ऑस्ट्रेलिया में, ब्रिस्बेन में। फिर अगला सवाल देखते हैं, क्या बोला है कि an air bubble in water act like, तो ये किस तरह से वर्क करता है, तो 43 का सही आंसर क्या हो जाएगा, 43 का सही आंसर हो जाएगा डी, है ना, ये कनकेव लेंस बोले तो अवतल लेंस की तरह काम करता है। अगला सवाल देखते हैं। अगले सवाल में क्या बोला है कि इसरो की मास्टर कंट्रोल सुविधा हासन में है। हासन जो है वो कहाँ पर स्थित है, तो ये कर्नाटक में स्थित है, ठीक है। देखो एक master control facility Hassan Karnataka में स्थित है और दूसरी वाली कहाँ पर स्थित है, दूसरी वाली भोपाल में स्थित है, ठीक है। फिर क्या दिया है, फोटोग्राफी में उपयोगी तत्व कौन सा होता है, तो फोटोग्राफी जो है इसमें कौन सा उपयोगी तत्व होता है, तो आंसर हो जाएगा 45 का बी, है ना, सिल्वर ब्रोमाइड। कौन सा तत्व होता है, सिल्वर ब्रोमाइड। फिर दिया है सिगरेट लाइटर में प्रयुक्त गैस जो है वो कौन सी होती है, तो 46 का सही आंसर हो जाएगा ब्यूटेन। कौन सी गैस होती है, ब्यूटेन होती है।
अगला है कि रक्त जो है वो क्या होता है? तो रक्त क्या होता है फ्रेंड्स? एक संयोजी उत्तक होता है, एक उपकलित उत्तक होता है, क्या होता है? तो 47 का सही आंसर हो जाएगा ए, एक संयोजी उत्तक, मतलब एक कनेक्टिव टिश्यू होता है। फिर दिया है भारत में वृहद पैमाने पर जूट की खेती जो है किस नदी घाटी क्षेत्र में की जाती है? तो कौन से नदी घाटी क्षेत्र में की जाती है? तो 48 का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ए, है ना, हुगली नदी क्षेत्र में। और ये कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल में। और वेस्ट बंगाल जो है जूट का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा करता है। अगला है कि कलमकारी पेंटिंग जो है वो क्या निर्देशित करता है? तो देखो 49 जो है इसका आंसर हो जाएगा हमारा ए, दक्षिण भारत की सूती वस्त्र पर हाथ से की गई पेंटिंग को ही हम कलमकारी पेंटिंग कहते हैं। फिर दिया है कि निम्नलिखित नेशनल पार्कों में से किस एक की जलवायु उष्णकटिबंधीय से उपोष्ण, शीतोष्ण और आर्कटिक तक परिवर्तित होती है? तो कौन सा है ये नेशनल पार्क? तो 50 का आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका डी, कौन सा? नामदफा नेशनल पार्क। अब ये नामदफा नेशनल पार्क कहाँ पर है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में है ना। तो यहाँ पे आपको जो है क्या क्या देखने को मिलेगा? ट्रॉपिकल टाइप का क्लाइमेट भी देखने को मिल जाएगा, सब ट्रॉपिकल भी हो जाएगा, टेम्परेट भी हो जाएगा और आर्कटिक भी हो जाएगा। तो ये सारे के सारे गुण जो है हमको नामदफा नेशनल पार्क अरुणाचल प्रदेश में देखने को मिलते हैं। ठीक है, फिर क्या बोला है, वो is also known as the nickname mustard plateau. तो मस्टर्ड प्लेट्यू के नाम से जो है वो किसे जाना जाता है? तो 51 का जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? ये हो जाएगा सी, है ना, मध्य भारत प्लेट्यू, मतलब सेंट्रल इंडिया प्लेट्यू। अब देखो कैसे, ये जो एरिया है मध्य प्रदेश का, मैप देखना ध्यान से, ठीक है, इस तरह से ये मध्य प्रदेश का मान लीजिए मैप है। तो सेंट्रल इंडिया प्लेट्यू कहाँ पे आता है? ये वाले पर्टिकुलर एरिया में, ठीक है। तो ये यहाँ पे जो है ना सरसों की खेती बहुत होती है, इसी वजह से इसको क्या बोलते हैं? मस्टर्ड प्लेट्यू बोलते हैं। फिर क्या दिया है कि वेयर इज दी, एक मिनट, क्या दिया है, हाँ बोला है कि where is the railway service commission of Madhya Pradesh located. तो रेलवे सर्विस कमीशन का आय जो मुख्यालय है ये कहाँ पर स्थित है? तो बावन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स डी, है ना, ये भोपाल में स्थित है। ठीक है, अगला सवाल है कि अशोक लेलैंड जो है वो किस समूह की कंपनी है? तो ये किस समूह की कंपनी है? तो 53 जो है इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स डी, है ना, हिंदुजा समूह की। किसकी? हिंदुजा ग्रुप की। तो देखो अशोक लेलैंड जो है ये हिंदुजा ग्रुप की एक कंपनी है जो कि ट्रक, ट्रैक्टर और बहुत सारी चीज़ें बनाता है। ठीक है, where are the Tapovan and Vishnugarh hydro power plant located. तो देखो तपोवन और विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजनाएं जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है उत्तराखंड में। कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड में। ये अभी न्यूज़ में भी थी, ठीक है। तो तपोवन और विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजनाएं जो है आपको उत्तराखंड में देखने को मिल जाएगी। अगला है विंग कमांडर किस सेना का अंग होता है? तो विंग कमांडर जो है वो कौन सी सेना का अंग होता है? तो ये वायु सेना का अंग होता है। फिर दिया है एथलीट फुट जो है वो किसके द्वारा होता है? तो एथलीट फुट जो है ये किसके द्वारा होता है? तो आंसर हो जाएगा बी, है ना, टोनिया पेडिस के द्वारा। किसके द्वारा? टोनिया पेडिस।
फिर दिया है सुरेश तेंदुलकर समिति का जो है संबंध किससे है? तो सुरेश तेंदुलकर समिति जो है इसका संबंध है गरीबी से, ठीक है। नागालैंड के गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो नागालैंड के गांधी के नाम से जाना जाता है नटवर ठक्कर को। किसको? नटवर ठक्कर को। प्रधानमंत्री के द्वारा आयुष्मान भारत योजना कहाँ से लॉन्च की गई थी? तो ये रांची से लॉन्च की गई है। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा ए, है ना। हाँ, तो 59 का आंसर हो जाएगा रांची। रांची कहाँ है? झारखंड में। झारखंड की कैपिटल ही रांची है। फिर दिया है मीराबाई चानू जो है वो किस खेल से संबंधित है? तो ये भारोत्तोलन मतलब वेट लिफ्टिंग से संबंधित है। और मीराबाई चानू जो है ना इन्हों इन्हों इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीता है। फिर लैंसडाउन जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो लैंसडाउन जो है ये आपको कहाँ पे देखने को मिल जाएगा? तो उत्तराखंड में देखने को मिलेगा। कहाँ पे देखने को मिलेगा? उत्तराखंड में। अगला है कि भगवान महावीर राष्ट्रीय उद्यान जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये गोवा में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? गोवा में, ठीक है। अगला क्या दिया है? मध्य प्रदेश के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री जो है ये कौन थे? तो मध्य प्रदेश के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री का नाम है राजा नरेश चंद्र, ठीक है। तो 63 का आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ए। फिर दिया है भारत में निम्न में से कौन नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत सर्वाधिक संभाव्यता वाला जो है देखने को मिलता है? तो सोलर जो पावर है उसी से हम सबसे ज़्यादा एनर्जी लेते हैं, ठीक है, non conventional source of energy. तो ए हो जाएगा 64 का आंसर। फिर क्या दिया है? पर्यावरण संरक्षण अधिनियम। देखो ये वाला जो क्वेश्चन है ना ये भी कल यूपीपीएससी के एग्जाम में डायरेक्टली पूछा गया था। तो आंसर क्या हो जाएगा? 1986। फिर क्या दिया है कि मेन मेन और primary nutritional element in the plants are. तो देखो पौधों में मुख्य या प्राथमिक पोषक तत्व जो है वो कौन सा होता है? तो आंसर हो जाएगा 66 का बी, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास। ये भी क्वेश्चन जो है ना कल यूपीपीएससी के एग्जाम में आया था। फिर जो है ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो ग्रीन हाउस गैस नहीं है तो कौन सी नहीं है? तो आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स इसका नाइट्रोजन, ठीक है। अगला सवाल है कि भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत जो है वो कहा जाता है, तो किसको कहा जाता है? तो 68 का सही आंसर हो जाएगा डॉक्टर मनमोहन सिंह को, ठीक है। अगला है कि केलकर टास्क फोर्स की सिफारिशों का संबंध जो है वो किससे है? तो केलकर टास्क फोर्स की जो सिफारिशें है इनका संबंध देखने को मिल जाएगा आपका बी से, मतलब करों से, मतलब टैक्सेस से। फिर दिया है बायोगैस में मुख्यतः जो है वो क्या होता है? तो देखो इसमें एक तो कार्बन डाइऑक्साइड होती है और मीथेन होती है। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा सी। तो 70 का आंसर क्या हो जाएगा? सी। अगला देख लेते हैं सवाल, क्या बोला है कि आवामी लीग जो है राजनीतिक दल है, तो आवामी लीग जो है ये कहाँ का राजनीतिक दल है? तो ये बांग्लादेश का। फिर दिया है तंजावुर राम मूर्ति कौन सा वादक बजाते थे? तो कौन सा वादक बजाते थे? तो आंसर हो जाएगा इसका सी, है ना, मृदंगम। फिर रेड डेटा बुक जो है और रेड लिस्ट जो है किससे संबंधित है? तो आईयूसीएन से संबंधित है, ठीक है, international union for conservation of nature.
फिर क्या दिया है, अब्दुल्ला गोल्ड कप जो है किससे संबंधित है? तो हॉकी से संबंधित है। फिर दिया है भारत की नाभिकीय कमान की बागडोर किसके हाथ में है? तो देखो नाभिकीय कमान की बागडोर जो है वो डायरेक्टली इसको एडमिनिस्टर कौन करता है? तो ये भारत के प्रधानमंत्री के हाथ में होता है डायरेक्ट, ठीक है। एक तो स्पेस डिपार्टमेंट और एक एटॉमिक डिपार्टमेंट, ये दोनों के दोनों प्रधानमंत्री के हाथ में होते हैं। राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार जो है वो दिया जाता है, तो किस फील्ड में दिया जाता है? तो 76 का सही आंसर हो जाएगा आपका क्लीन इंडस्ट्रीज एंड डेवलपमेंट के क्षेत्र में। भारत में सबसे बड़ा जहाज़ तोड़ने का केंद्र जो है गुजरात में स्थित है, तो गुजरात के किस शहर में स्थित है? तो ये अलंग में स्थित है। भारत के किस पूर्व टेनिस खिलाड़ी का हाल ही में निधन हो गया है? तो आंसर हो जाएगा इसका अख्तर अली का, ठीक है, अख्तर अली का। फिर दिया है रेल मंत्री ने किस वर्ष तक भारत को विश्व में पहली प्रदूषण रहित रेलवे बनाने की घोषणा की है? तो आंसर हो जाएगा इसका सी, 2030 तक। फिर अगला सवाल देखते हैं, इनोवेशन इंडेक्स 2021 की लिस्ट में भारत जो है वो कौन से स्थान पर रहा है? तो देखो अस्सी का जो हमारा सही आंसर है वो क्या हो जाएगा, 80 का, ये हो जाएगा फ्रेंड सी, पचासवें स्थान पे, ठीक है। पचासवें स्थान पे है ना, इनोवेशन इंडेक्स की बात हो रही है। और जैसे अगर मान लीजिए ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स है ना, तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में ये 46 रैंक पे, ठीक है। अगला है कि संविधान के किस अनुच्छेद में स्वायत्त राज्य का निर्माण सूचीबद्ध है? स्वायत्त राज्य मतलब ऑटोनॉमस स्टेट, ठीक है। तो ऑटोनॉमस स्टेट का जो राज्य है वो उसका सही आंसर क्या हो जाएगा 81 का? तो आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका सी, ठीक है, 244 ए में। फिर दिया है कि हाल ही में पार्लर का निलंबन हुआ है, है ना, इस सही मतलब इससे रिलेटेड सही कथन जो है हमको चुनना है। तो इसका जो सही आंसर है 82 का फ्रेंड्स ये हो जाएगा आपका ए, ठीक है, केवल एक, ठीक है। तो पार्लर Twitter की एक जो है सोशल नेटवर्किंग ऐप है, ये स्टेटमेंट सही है। पार्लर की सुरक्षा विशेषताएं काफ़ी कड़ी है जिसके कारण इसे प्रतिबंधित किया गया है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। अगला दिया है कि what is the theme of national meteorological conclave this year. तो इस साल जो है राष्ट्रीय मौसम विज्ञान कॉन्क्लेव का जो थीम था वो क्या था? तो आंसर हो जाएगा इसका ए, राष्ट्र के समावेशी विकास के लिए मेट्रोलॉजी, है ना, metrology for inclusive growth of nation. फिर दिया है कि इबोला वैक्सीन बनाने के लिए कौन सा देश जिम्मेदार है? तो इसके लिए कौन सा देश जिम्मेदार है? तो आंसर हो जाएगा स्विट्ज़रलैंड, ठीक है, स्विट्ज़रलैंड। फिर दिया है नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा बेरूबारी राज्य क्षेत्र निम्न में से किसे सौंपा गया था? तो 85 का आंसर हो जाएगा ए, पाकिस्तान को। फिर पुर्तगाली शासन ने स्वतंत्र किस क्षेत्र को दसवें संविधान संशोधन द्वारा संघ शासित प्रदेश में परिवर्तित कर दिया था? तो 86 का सही आंसर हो जाएगा बी, दादर और नगर हवेली। फिर क्या दिया है, अगला बोला है कि निम्न में से किस क्षेत्र में जनता द्वारा चोग्याल का शासन समाप्त करने के पश्चात जनमत की इच्छा जो है वो जताई गई थी? तो 87 का आंसर हो जाएगा सिक्किम, ठीक है।
अगला है कि श्री कृष्ण आयोग निम्न में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के निर्माण से संबंधित है? तो 88 का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड सी, क्या हो जाएगा? तेलंगाना। ठीक है, तो श्री कृष्ण आयोग है ना, तो श्री कृष्ण आयोग जो है ये किससे संबंधित है? तो तेलंगाना के क्रिएशन से है ना। तो ये 2014 में बनाया गया है। तेलंगाना राज्य पता ही होगा आपको। तो अभी टोटल जो है प्रेजेंट में अब 28 राज्य हमारे यहाँ पे अवेलेबल है, है ना। वर्तमान समय में सुनील अरोड़ा कौन से क्रमांक के चीफ इलेक्शन कमिश्नर है? तो ये कौन से क्रमांक के चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो जाएंगे? तो 89 का सही आंसर हो जाएगा ट्वेंटी थर्ड, है ना। तो तेईसवें चीफ इलेक्शन कमिश्नर है ये। फिर दिया है भारतीय संविधान के किस भाग में राज्य लोक सेवा आयोग और संघ लोक सेवा आयोग की स्थापना का प्रावधान है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा फोर्टीन्थ। तो नाइन्टी का सही आंसर है फोर्टीन्थ। अगला है कि भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक निम्नलिखित में से किसकी प्राप्ति और व्यय का लेखा परीक्षा नहीं करते? तो किसका नहीं करते? तो 91 का सही आंसर हो जाएगा स्थानीय निकायों का। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। इसमें बोला है नीति आयोग की स्थापना जो है किस वर्ष हुई है? तो ये 1 जनवरी 2015 को इस्टेब्लिश किया गया है प्लानिंग कमीशन को हटाकर। राज्य मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति जो है वो किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल के द्वारा। अनुसूचित जनजातियों के कल्याण और विकास के कार्यों को गति देने के लिए एक नए जनजाति मंत्रालय की स्थापना की गई थी, तो 1999 में इसकी स्थापना की गई है। तो 94 का सही आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, अगला सवाल है कि सूचना का अधिकार या राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट का नोडल मंत्रालय जो है वो कौन सा होता है? तो इसका जो नोडल मंत्रालय है वो क्या होता है, तो ये हमें बताना है। तो आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ए। 95 का आंसर क्या हो जाएगा? अ, एक मिनट, 95 का आंसर ए नहीं होना चाहिए। क्या दिया ए में? इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्ट ब्रॉडकास्टिंग नहीं है, ये हो जाएगा इसका मिनिस्ट्री मतलब department of personnel and training के अंतर्गत ये आता है। ठीक है, सूचना का अधिकार अधिनियम, department of personnel and training. फिर दिया है which of the following is a helicopter capable of carrying military vehicles. तो कौन सा हेलीकॉप्टर कैपेबल है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चिनूक, और चिनूक जो है यूएसए का हेलीकॉप्टर है। Which of the following storm is related to Philippines. तो देखो ये कौन सा स्टॉर्म जो है इससे रिलेटेड है, तो 97 का सही आंसर हो जाएगा उस्मान हो जाएगा, गोनी हो जाएगा, वोमको हो जाएगा, तो ऑल ऑफ द अबव जो है इसी से रिलेट हो जाएगा, रिलेटेड हो जाएगा। ठीक है, एक राय नाम का एक तूफान भी आया था, वो भी फिलीपींस से ही रिलेटेड है। ठीक है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा कोरोना वायरस के प्रयासों की निगरानी हेतु निम्न में से कौन सा पोर्टल जो है वो लॉन्च किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 98 का ए, युक्ति पोर्टल को लॉन्च किया गया था। ठीक है, तो क्या बोला है इसमें? Ministry of human resource development to monitor the efforts of corona virus, तो ये युक्ति पोर्टल को लॉन्च किया गया था। पासेक्स 2020 संयुक्त सैन्य अभ्यास जो है वो संबंधित है, तो ये किससे संबंधित है? तो ये भारत और रशिया से। ठीक है, पासेक्स जो है वो किससे संबंधित है? भारत और रशिया से। जनसंख्या का महाविभाजक वर्ष 1921 को माना जाता है। तो ये हमने टोटल 100 सवाल सॉल्व कर लिए। अब आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।